जैसे मैं यहाँ पर ये प्रेस करूँगा, ये देखिए अभी ये ऑन नहीं होगा। दोबारा से चाबी उठाता हूँ मैं, को लेकर मैं आया, इधर रख दी है, ये देखिए ओपन हो गया। जितनी डिमांड एक बाइक की होती है, अब प्रेजेंट टाइम में उससे भी कहीं ज़्यादा डिमांड एक बेस्ट स्कूटर की हो गई है, क्योंकि स्कूटर जो है इजी टू यूज़ मेल्स के लिए भी है और फीमेल्स के लिए भी है, और इसी के साथ साथ फैमिली में भी एक स्कूटर का होना प्रेजेंट टाइम में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। फैमिली में बहुत सारे काम होते हैं, अब मैं आपको काम वगैरह नहीं गिनाऊंगा क्योंकि इसमें आपको आगे स्टोरेज मिल जाता है और अंडर सीट स्टोरेज भी मिल जाता है। ये है honda का Activa H Smart. जी हाँ गाइस, ये वही स्कूटर है जिसको कंपनी ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है, कीलेस एंट्री के साथ में, स्मार्ट की के साथ में। यदि आप भी अपने लिए एक बेस्ट स्मार्ट स्कूटर लेना चाहते हो तो ये वीडियो खास तौर पर आप ही के लिए है। इस स्कूटर से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में आसान शब्दों में मिल जाएंगे, जिससे आपको पता लगेगा कि आपके बजट और आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको ये वाला स्कूटर लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से बेस्ट इन सेगमेंट स्कूटर के साथ। सबसे पहले बात करते हैं इस स्कूटर के कलर की। यह स्कूटर जो है मल्टीपल सिक्स कलर्स में आता है। ये इस स्कूटर का पर्ल वाइट कलर है। इसमें आप ब्लू कलर भी ले सकते हो, मैट में भी मिल जाएगा और शाइनिंग में भी मिल जाएगा। ब्लैक में भी ये स्कूटर आता है और मैरून में भी आता है और मैट एक्सेस ग्रे में भी आता है। अब बात करते हैं इस स्कूटर के डायमेंशंस की, यानी कि लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और वजन की। यह स्कूटर 106 किलो का है और इस स्कूटर में ग्राउंड क्लियरेंस आपको एक सौ बासठ एम एम का मिलता है। इसकी ओवरऑल लेंथ है 1833 एम एम की, विड्थ है 697 एम एम की, हाइट है 1156 एम एम की। इसमें आपको व्हील बेस 1260 एम एम का मिलता है और इसकी सीट हाइट है 692 एम एम की। जिस किसी की भी हाइट कम है, यह स्कूटर उनके लिए एकदम से परफेक्ट है। आइए अब इसका वॉक अराउंड करते हैं। ये है इस स्कूटर की प्रॉपर लेफ्ट प्रोफाइल,
ये है इस स्कूटर की प्रॉपर राइट प्रोफाइल।
ये है इस स्कूटर की प्रॉपर फ्रंट प्रोफाइल, जिसमें आप इसके हेड हैंडल ORVM के डिजाइन को देख रहे हो। आइए मैं आपको पास से भी दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस, हेड पर पर्ल वाइट कलर मिलता है। हेडलाइट की अगर बात की जाए तो इस स्कूटर में अब आपको फुल एलईडी हेडलैम्प सेटअप मिलने लगा है। इग्निशन के ऑन होते ही इसकी हेडलाइट ऑटोमेटिकली ऑन हो जाती है। ये देखिए, इसका लो बीम हाई बीम भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मुझे इस स्कूटर का काफ़ी अच्छा फीचर लगा है। स्कूटर अभी Start नहीं है, इग्निशन के ऑन होते ही इसकी हेडलाइट ऑन हो जाती है और आप इसको लो बीम हाई बीम पर भी एडजस्ट कर सकते हो। साइड टर्न इंडिकेटर्स आपको यहाँ पर मिलते हैं दोनों साइड में। ये देखिए, इनमें कंपनी ने हेलोजन बल्ब का ही यूज़ किया है। यहाँ सेंटर में कंपनी ने honda का स्टिकर लगा कर दिया है नंबर प्लेट लगाने के लिए। फ्रंट का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का है, ये देखिए, जो कि आपको ट्रिपल टोन में मिलता है। यहाँ पर ग्लॉसी वाइट मिलता है, यहाँ पर क्रोम मिलता है और यहाँ पर ब्लैक फाइबर मिलता है। फ्रंट सस्पेंशन की अगर बात की जाए तो इस स्कूटर में आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं। फ्रंट मडगार्ड का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का है जो कि मेटल में मिलता है, काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर अगेन फाइबर की प्रोटेक्शन, दोनों साइड में रिफ्लेक्टर मिलते हैं, पीछे ये फाइबर में मिलता है। Activa H smart variant में अब आपको एलॉय व्हील्स मिलने लगे हैं। फ्रंट में कंपनी ने 12 इंचेस का एलॉय व्हील दिया है। ये देखिए, इसका पैटर्न कुछ इस तरीके का है। फ्रंट टायर की अगर बात की जाए तो फ्रंट में कंपनी ने एमआरएफ कंपनी का एक बेहतर क्वालिटी का ट्यूबलेस टायर दिया है, जिसका साइज भी मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि है नब्बे नब्बे बारह। फ्रंट टायर में ग्रिप्स कुछ इस तरीके की मिलती हैं। बात करते हैं इसके ब्रेकिंग सिस्टम की। गाइस, इस बाइक में आपको सीबीएस मिलता है। इसका मतलब होता है combi braking system. Front wheel में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है।
पैर रखने के लिए कुछ इतना स्पेस मिल जाता है, ये देखिए इनफ है। यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, यदि आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके आराम से तसल्ली से पढ़ सकते हो। डुअल टोन मिलता है, ये देखिए यहाँ पर ब्लैक फाइबर है और यहाँ पर आपको पर्ल वाइट मिलता है।
अंडर सीट यहाँ पर एक हुक मिलता है जो कि एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स है। फ्रंट में यहाँ पर भी एक हुक मिलता है, ये भी एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स है। मेन अपडेट यहाँ पर आता है, ये देखिए चाबी लगाने का यहाँ से सेक्शन बिल्कुल चला गया है। एक कंपनी ने नॉब दे दिया है, ये देखिए। इसको यूज़ करने के लिए आपको इसको पुश करना होगा और फिर यहाँ से इसको यूज़ कर सकते हो।
ये देखिए यहाँ से इसका इग्निशन ऑन होता है सीट एंड फ्यूल के लिए, यहाँ पर लॉक करने के लिए। ये पहले जैसा ही है, फ्यूल एंड सीट के लिए यहाँ पर स्विच दिया है।
इसके साथ में अब आपको दो रिमोट मिलते हैं। ये देखिए स्मार्ट रिमोट है, इनका डिज़ाइन कुछ इस तरीके का है। पीछे की तरफ यहाँ पर कंपनी ने honda को मेंशन किया है। यहाँ पर दो बटन मिलते हैं, ये देखिए, पहला ये हज़ार लाइट जैसा इन्होंने दिया है, ये देखिए फ्रंट से भी दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर ये प्रेस करूँगा, ये देखिए, ये पार्किंग वगैरह में इस स्कूटर को सर्च करने के लिए है। आप अपने स्कूटर को सर्च कर सकते हो। बहुत अच्छी बात है, कंपनी ने इसमें ये बहुत अच्छा फीचर दे दिया है। ये देखिए, केवल फ्रंट वाला ही नहीं,
रियर से भी देखिए, है ना ज़बरदस्त। आइए अब मैं आपको और भी फीचर्स बताता हूँ। ये लॉक अनलॉक करने के लिए है, जैसे इसको दबाए रहेंगे रेड लाइट आ गई, ये लॉक हो गया है। ठीक है, अनलॉक करने के लिए इसको आप दबाए रहेंगे, ग्रीन हो गया, अब ये अनलॉक हो गया है। इसके साथ में आपको दो स्मार्ट रिमोट मिलते हैं। ये देखिए, आप एक को अपने साथ लेकर चलिए और एक को अपने घर पर रख दीजिए। इसके साथ में आपको दो चार चीज़ें और एक्स्ट्रा मिलती हैं, जैसे कि ये आपको एक्स्ट्रा मिलता है, ये एक और एक्स्ट्रा मिलता है, और यहाँ पर ये आपको बार कोड वगैरह मिलते हैं। ये देखिए, इन सभी चीज़ों का क्या यूज़ है, प्रॉपर आप इनका कैसे यूज़ कर सकते हो, इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो जो है ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अभी भी बची हुई है आपको बताने के लिए। ठीक है, तो यदि आप इस वीडियो को अभी देख रहे हो तो फिर आप technical SHT YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसकी प्रॉपर वीडियो आपको जैसी अपलोड होगी वैसी मिल जाएगी। और यदि आप इसको लेट देख रहे हो तो इस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस एंगल से मैं आपको इसके हैंडल और ORVM के डिज़ाइन को दिखाता हूं, जो कि कुछ इस तरीके का है। इसके लेफ्ट हैंडल पर यहाँ पर आपको एक इंडिकेटर स्विच मिलता है, जिससे आप दो तीन काम कर सकते हो, लो बीम, हाई बीम और पासिंग। उसके नीचे एक साइड टर्न इंडिकेटर स्विच मिलता है, ये देखिए, और उसके नीचे एक हॉर्न का स्विच मिलता है। इसकी स्विच की क्वालिटी ठीक है, अच्छी है। सेंटर में यहाँ पर honda को मेंशन किया है और इसके राइट हैंडल पर यहाँ पर भी आपको एक इंडिकेटर स्विच मिलता है, जिससे आप दो काम कर सकते हो, इंजन को स्टार्ट कर सकते हो और इंजन को स्टॉप भी कर सकते हो। इस स्कूटर में आपको फुली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। ऑडोमीटर और स्पीडोमीटर आपको एनालॉग में मिलता है। फ्यूल गेज यहाँ पर मिलता है, ये भी एनालॉग में है। यहाँ पर कंपनी ने PGMFI fuel injection को मेंशन किया है। साइड टर्न इंडिकेटर यहाँ पर मिल जाते हैं, हाई बीम इंडिकेटर मिलता है, चेक इंजन इंडिकेटर मिलता है और बैटरी इंडिकेटर मिलता है। और यहाँ पर ये स्मार्ट की रिमोट वाला भी फीचर मिलता है, यानी कि इसका इंडिकेटर मिलता है। इसके इग्निशन को कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। लॉक करने के लिए आपको पुश करना होगा, ठीक है, अभी नहीं होगा क्योंकि ये जो हैंडल है अभी इस साइड में है। मैं लॉक करके दिखा देता हूँ इसके हैंडल को। लॉक करने के लिए पुश करना होगा और लेफ्ट साइड में थोड़ा सा इस हैंडल को आगे की तरफ करके ऐसे लॉक कर देना होगा। ये लॉक हो गया है। और एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ, इसको पहले तो मैं अनलॉक कर लेता हूँ। अनलॉक कर लिया, ये देखिए हैंडल अनलॉक हो गया। और मैं इस साइड में इसको करके अब हैंडल को लॉक करता हूँ, ये देखिए इस साइड में होगा। इस स्कूटर में मुझे एक कमी ये लगी है कि इस स्कूटर का जो हैंडल है वो केवल और केवल लेफ्ट साइड में ही लॉक होगा, राइट साइड में लॉक नहीं होगा। मैं आपके सामने फिर से करके दिखा देता हूँ, ये देखिए नहीं हो रहा है।
अब ये इसका प्लस पॉइंट है, नेगेटिव पॉइंट है, वो आप समझिएगा। ये तो मैंने आपको लॉक करना बता दिया। अच्छा, जब ये अनलॉक हो जाएगा, अनलॉक करने के बाद आपको पुश नहीं करना है, सिंपली आपको लेफ्ट साइड में टर्न करना है। इग्निशन कुछ इस तरीके से ये ऑन हो जाता है। ये देखिए, इस स्कूटर की सीट का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का है। इसकी सीट जो है राइडर और पिलियन के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी है। भाई एक बात तो माननी पड़ेगी, honda की सीट जो है काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होती है। और इसके ग्रेवरेल का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का है, ये देखिए, काफ़ी ज़बरदस्त सॉलिड मेटल का है। अंडर सीट स्टोरेज भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
उसके लिए इसको सीट वाले को यहाँ पर लगाना होगा। अब देखिए, अभी ऐसे नहीं घूम रहा है, इसको पुश करके तब करना होगा। अब यहाँ पर, यहाँ सीट को मैंने दबा दिया,
ये देखिए अंडर सीट स्टोरेज कुछ इतना मिलता है इसमें। इसकी क्वालिटी जो है मुझे थोड़ी सी कम लग रही है, पता नहीं क्यों। कुछ टूल्स वगैरह देती है, ये देखिए। आराम से मुझे लगता है बड़ा वाला हेलमेट इसमें आ जाएगा और इसमें कोई भी आपको लाइट वगैरह नहीं मिलती है। चलिए इसको बंद कर देते हैं, सेंटर में लॉक है इसका, बंद हो गई।
यहाँ साइड में आपको वाइट कलर मिलता है, जो भी कलर में आप लोगे तो वो कलर मिलेगा। साइड स्टैंड इसमें कंपनी फिटेड नहीं मिलता है, एडिशनली आपको शायद एसेसरीज के तौर पर लगवाना होगा शोरूम से। राइडर फुटरेस्ट की क्वालिटी कुछ इस तरीके की है, इस पर रबर लगा कर दी है, क्वालिटी इसकी मुझे डिसेंट लगी है। कंपनी फिटेड ही आपको इसमें सेंट्रल स्टैंड मिलता है। लेफ्ट साइड से रियर प्रोफाइल दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके की है। ये मेटल में है, ज़बरदस्त यार, मेटल में है भाई ये। यहाँ पर कंपनी ने एक्टिवा को थ्री डी में मेंशन किया है और यहाँ पर कंपनी ने h smart को मेंशन किया है, यही तो मैन है। आइए गाइस अब वहाँ की बात करते हैं जहाँ से इस स्कूटर की परफॉर्मेंस निकल कर आती है। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे, इसके इंजन की। इस स्कूटर में आपको 109.51 सीसी का single cylinder air cool B S six F I four stroke two valve engine मिलता है। इसके इंजन की मैक्सिमम पावर है 7.68 बी एच पी की 8000 आर पी एम पर और इसका मैक्सिमम टॉर्क है 8.84 न्यूटन मीटर का 5500 आर पी एम पर। इसके इंजन से आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है, पावर भी अच्छा है, टॉर्क भी अच्छा है और इस स्कूटर से आपको माइलेज भी काफ़ी अच्छा मिलता है। माइलेज के बारे में आपको प्रॉपर आगे बताऊंगा। इसके इंजन कवर का डिज़ाइन आपको चेंज लग रहा होगा, ये देखिए। अब इसमें आपको कोई भी किक स्टार्ट का फीचर नहीं मिलता है, जबकि Activa 6G में आपको किक स्टार्ट का फीचर मिलता है। यहाँ पर कंपनी ने honda को मेंशन किया है।
यहाँ पर कंपनी ने ESP को मेंशन किया है, इनहेंस्ड स्मार्ट पावर। बात करते हैं इसके रियर सस्पेंशन की। रियर में आपको एडजस्टेबल हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिलता है, शायद ये थ्री स्टेप एडजस्टेबल है। आइए बात करते हैं इसके रियर ब्रेकिंग सिस्टम की। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, इस स्कूटर में आपको CBS मिलता है। इसका मतलब होता है कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम। जब भी आप पीछे वाला ब्रेक अप्लाई करोगे तो ऑटोमेटिकली आगे वाला ब्रेक लगेगा। रियर व्हील में कंपनी ने 130 mm का ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम दिया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यही साइज आपको फ्रंट में भी मिलता है और यही साइज आपको रियर में भी मिलता है। रियर में कंपनी ने 10 इंचेस का एलॉय व्हील दिया है। टायर की बात कर लेते हैं। रियर में भी कंपनी ने एमआरएफ कंपनी का ही एक बेहतर क्वालिटी का ट्यूबलेस टायर दिया है, जिसका साइज भी मैं आपको दिखा देता हूं, जो कि है 90 110। जी हाँ गाइस, फ्रंट में आपको 12 इंचेस का एलॉय व्हील मिलता है और रियर में आपको 10 इंचेस का एलॉय व्हील मिलता है। रियर टायर में ग्रिप्स कुछ इस तरीके की मिलती हैं। ये है इस स्कूटर की proper rear profile. Tail light में कंपनी ने हेलोजन बल्ब का ही यूज़ किया है और साइड टर्न इंडिकेटर्स में भी कंपनी ने हेलोजन बल्ब का ही यूज़ किया है। ये टेल लाइट ही नंबर प्लेट लाइट का भी काम कर देती है। आइए अब मैं आपको इसका फ्यूल कैप ओपन करके दिखाता हूँ। उसके लिए इसकी नॉब को यहाँ पर सेट करना होगा पुश करके, ये देखिए, और फ्यूल वाले बटन को यहाँ पर दबाना होगा। ये देखिए, इसका फ्यूल कैप ओपन हो गया है। इस स्कूटर में आपको 5.3 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। इसको आपको मैनुअली ओपन करना होगा, जैसा कि अभी तक आप एक्टिवा में करते आए हैं। इस स्कूटर के एग्जॉस्ट का पैटर्न कुछ इस तरीके का है। ये देखिए, इस पर आपको सिंगल मफलर मिलता है जो कि ब्लैक कलर में ही है। यहाँ पर भी एक एडिशनल प्रोटेक्शन मिलती है, ये फाइबर में है। राइट साइड से भी रियर प्रोफाइल दिखा देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके की है। यहाँ पर कंपनी ने Activa h smart को मेंशन किया है। ये है इस स्कूटर की प्रॉपर राइट प्रोफाइल। आइए गाइस, अब मैं आपको यह स्कूटर स्टार्ट करके दिखाता हूँ, इसके सभी इलेक्ट्रिकल फीचर्स दिखाता हूँ, इंजन साउंड सुनाता हूँ और मैं आपको इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुनाता हूँ। इसमें चाबी लगाने का सेक्शन नहीं दिया है और इसके साथ में चाबी भी नहीं मिलती है। स्मार्ट रिमोट मिलते हैं इसके साथ में, तो मैं इसको पॉकेट में डाल लेता हूँ। ठीक है भाई, जैसे ही ये पास में होगा 2 मीटर के रेंज में इसकी स्मार्ट की, वैसे ये ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा। अच्छा, हैंडल को लॉक आपको मैनुअली करना होगा, ठीक है, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। अब मैं इसके इग्निशन को ऑन करता हूँ पुश करके कुछ इस तरीके से, जो कि मैंने आपको पहले ही दिखाया। ठीक है, साइड टर्न इंडिकेटर्स मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, इग्निशन के ऑन होते ही आप इसकी हेडलाइट को मैनुअली कंट्रोल कर सकते हो, स्कूटर स्टार्ट हो या फिर ना हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ठीक है, और ये सिंगल अटेम्प्ट में ही स्टार्ट हो जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब आप इसके इंजन का साउंड सुनिए और इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुनिए।
बहुत ही साइलेंट है। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये काफ़ी अच्छा फीचर है। ये मैंने लॉक कर दिया है और मैं इससे दूर जा रहा हूँ। ये देखिए लाइट ऑन हो गई। अब मैं चाबी को यहाँ पर ग्राउंड में ही रख देता हूँ। ये देखिए आपके सामने चाबी मैंने यहाँ पर रख दी और मैं जा रहा हूँ यहाँ पर। और अभी आप देखिए इसको मैं यूज़ नहीं कर सकता। ये देखिए चाबी वो रखी हुई है ग्राउंड में, अभी ये ऑन नहीं होगा। दोबारा से चाबी उठाता हूँ मैं, को लेकर मैं आया। ये देखिए ओपन हो गया। अब मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप इसके फीचर को अब अच्छी तरीके से समझ गए होंगे।
मैं स्पेशल थैंक्स करना चाहूँगा राज स्पीड honda को, जिन्होंने ये स्कूटर मुझे प्रॉपर रिव्यू के लिए प्रोवाइड किया है। इनका ये honda का शोरूम उत्तर प्रदेश के इटावा जिले के मेन सिटी इटावा में अवेलेबल है। यदि आपको honda का कोई भी प्रोडक्ट चाहिए हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इनका कांटेक्ट नंबर और इनका एड्रेस मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आपकी स्क्रीन पर भी फ्लैश हो रहा होगा।
यहाँ का स्टाफ काफ़ी ज़्यादा कोऑपरेटिव है। आपको यहाँ से बाइक स्कूटर लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। फाइनेंस कॉन्टैक्ट डिटेल भी आपकी स्क्रीन पर है। बाइक लेने से रिलेटेड आपकी हर संभव मदद की जाएगी। यदि आप यह वीडियो देखकर शोरूम पर जा रहे हैं तो वहां जाकर आप ज़रूर बताएं कि आप technical SHT YouTube channel पर वीडियो देखकर आए हैं। हो सकता है आपको कुछ स्पेशल ऑफर मिल जाए।
अब बात करते हैं इस स्कूटर की price, mileage, warranty, pros and con, final conclusion के साथ साथ मेरे पर्सनल ओपिनियन की। Honda कंपनी अपने इस नए स्कूटर पर तीन साल की स्टैंडर्ड वारंटी देती है और छत्तीस हज़ार किलोमीटर तक स्टैंडर्ड वारंटी देती है, जो कि इस सेगमेंट में काफ़ी बेहतर है। माइलेज की अगर बात की जाए तो आप इस स्कूटर से मैक्सिमम फिफ्टी तक का माइलेज निकाल सकते हो, फिर वो आपकी राइडिंग पर डिपेंड करता है और आपके स्कूटर की कंडीशन पर डिपेंड करता है। आइए अब बात करते हैं इसके सभी वेरिएंट्स की और उनकी प्राइस की। गाइस, इस स्कूटर में मल्टीपल वेरिएंट्स आपको मिल जाएंगे, जैसे कि इसमें आता है Activa 6G और उसमें फिर आता है एक प्रीमियम एडिशन और उसके ऊपर आपको ये वाला मिल जाएगा Activa H Smart के नाम से। ये इसका टॉप मॉडल है। इसके एक्स शोरूम प्राइस की अगर बात की जाए तो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है लगभग एट्टी थाउजेंड यानी कि अस्सी हज़ार रुपये के आसपास। ऑन रोड प्राइस की अगर बात की जाए तो यह स्कूटर ऑन रोड लगभग आपको नाइन्टी सिक्स थाउजेंड यानी कि छियानवे हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा। प्राइस का आप केवल रफ आइडिया ही माने, आप प्लस माइनस चार से पाँच हज़ार रुपये लेकर चल सकते हो। अब बात करते हैं इसके प्रोज एंड कॉन की, यानी कि प्लस पॉइंट की और नेगेटिव पॉइंट की। इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट तो मेरी पॉकेट में है, ये देखिए,
इसके साथ में दो स्मार्ट रिमोट मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बेस्ट इन सेगमेंट है, फर्स्ट इन सेगमेंट है, और क्या चाहिए यार, कीलेस एंट्री मिल रही है। और इन रिमोट में आपको जो भी एडिशनल फीचर्स मिलते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिए हैं। नेक्स्ट प्लस पॉइंट की अगर बात की जाए तो इस स्कूटर में आपको अब फुल एलईडी हेडलैम्प सेटअप मिलने लगा है। और इसी के साथ साथ नेक्स्ट प्लस पॉइंट की अगर बात की जाए तो इसमें आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट में सस्पेंशन मिलता है। जैसा कि आपको पता है कि हर स्कूटर परफेक्ट नहीं होता है, यह स्कूटर भी परफेक्ट नहीं है, इसमें भी आपको कुछ कॉन मिलते हैं। जैसे कि इस स्कूटर में अब आपको किक स्टार्ट का फीचर नहीं मिलता है, जो कि Activa 6G में आपको मिलता है, इसमें आपको किक स्टार्ट का फीचर नहीं मिलता है भाई। जब आता था तो कंपनी को इसमें लगा रहना देना चाहिए था, भाई हटा दिया उन्होंने। अब जो भी हो उनकी प्रॉब्लम। अब आपके माइंड में ये चल रहा होगा कि भाई अगर इसकी चाबी जो है खो गई तब क्या करेंगे, क्या दूसरी चाबी मिलेगी शोरूम से, या फिर इस चाबी को यदि आप अपने घर पर भूल गए, कहीं पर भी भूल गए तो कैसे इसको स्टार्ट करेंगे, या फिर इसकी चाबी को आपने इसकी डिग्गी में डाल दिया तो इसकी डिग्गी को कैसे ओपन करेंगे। ऐसे बहुत सारे सवाल जो हैं आपके माइंड में ज़रूर आ रहे होंगे, मुझे पता है हंड्रेड परसेंट आ रहे होंगे। तो भाई इसका सॉल्यूशन जो है आपके लिए मैं लेकर आऊँगा इसकी नेक्स्ट वीडियो में। मैं आपको इसके सभी फीचर्स के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा, जिससे क्या होगा आपको इसके सभी एडिशनल फीचर्स के बारे में डिटेल में पता लग जाएगा कि यदि आपकी ये चाबी है चोरी हो गई है, या फिर आप कहीं पर भूल गए हो, या फिर डिग्गी में डाल दिया है, तो इन सारी चीज़ों से आप कैसे बाहर निकल सकते हैं। अब ये सभी फीचर्स तो मैंने आपको खड़े-खड़े बता दिए, लेकिन ये स्कूटर जो है अपनी परफॉर्मेंस की वजह से भी इस सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो भाई इसकी परफॉर्मेंस के बारे में कैसे पता लगेगा? स्कूटर खड़ा रहेगा और इसकी परफॉर्मेंस के बारे में पता लग जाएगा? नहीं भाई, इसकी नेक्स्ट वीडियो में इस स्कूटर की प्रॉपर राइड करने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको इसकी परफॉर्मेंस के बारे में भी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। यदि आप ये दोनों ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप technical SHT YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए। और हाँ, technical SHT Instagram पर भी फॉलो जरूर कर लीजिएगा। जैसे ही वो वीडियोस अपलोड होंगी उन दोनों वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। मैं आपको एक और एडवांटेज देता हूँ, इस सेगमेंट में जितने भी स्कूटर्स आते हैं यदि आप उनमें से किसी के साथ में भी इसका कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो आप कमेंट करके बताइए और इंस्टाग्राम पर डीएम जरूर करिएगा। मैं आपके लिए उन सभी के साथ में इसका कंपैरिजन भी बहुत ही जल्द लेकर आने वाला हूं। यदि आप इस वीडियो को ही काफ़ी लेट देख रहे हो तो उन सभी वीडियोस का लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब मैं ये उम्मीद करता हूं इस स्कूटर से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में आसान शब्दों में मिल गए होंगे और आपने ये डिसाइड कर लिया होगा कि आप इस स्कूटर को खरीद रहे हो या फिर नहीं खरीद रहे हो। जो भी आपका डिसीजन हो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे फाइनल वर्डिक्ट की अगर बात की जाए तो जो भी मैंने इसके फीचर्स बताए, जो भी मैंने इसका वर्कअराउंड किया, उनके अकॉर्डिंग तो मैं आपको यह स्कूटर हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करता हूं। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल है फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई technical S S T YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।